नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल mr sb classes पर। जी हाँ दोस्तों, आइए आज के आउटसोर्सिंग कच्चे कर्मचारी जुड़ी कुछ खबरों को जल्दी से जान लेते हैं, कहाँ से क्या खबर आई है। तो सबसे पहले दोस्तों आज शुरुआत करते हैं यहाँ पर करनाल भास्कर से। haryana kaushal rojgar nigam लिमिटेड और DC rate पर लगे चालकों को पक्का करने की मांग। जी हाँ, बता दें आप लोगों को ऑल हरियाणा सरकारी अर्ध सरकारी चालक संघ करनाल ने दोस्तों यहाँ पर यह मांग उठाई है कि यहाँ पर कर्मचारियों को पक्का किया जाए। बताया गया है दोस्तों यहाँ पर रविवार को कल्पना चावला राजकीय मेडिकल कॉलेज के कक्ष में जिला प्रधान दिनेश कुमार की अध्यक्षता में मीटिंग हुई है। इस दौरान उन्होंने haryana kaushal rojgar nigam लिमिटेड व DC rate पर लगे सभी चालकों को बिना शर्त पक्का करने की मांग उठाई है। सभी चालकों को यात्रा भत्ता की सुविधा दिए जाने की मांग भी की गई और साथ में संघ ने सदस्यों ने संघ के जो सदस्य हैं उन्होंने सरकार से मांग की है कि हरियाणा प्रदेश में सरकारी विभागों में कार्यरत सभी चालकों को प्राथमिक पे स्केल पैंतीस हज़ार चार सौ रुपये भी दिए जाए और चंडीगढ़ में कार्यरत चालकों के हिसाब से उन्हें अतिरिक्त वेतन भी दिया जाए। तो यहाँ पर kaushal rojgar nigam के माध्यम से और DC rate पर लगे जो ड्राइवर हैं दोस्तों वो ये मांग कर रहे हैं पक्का करने की। झज्जर भास्कर से देख लेते हैं अगली खबर। यहाँ पर सफाई कर्मचारियों की तीसरे दिन भी हड़ताल है जारी। सफाई कर्मचारी समान काम समान वेतन की मांग पर अड़े हुए हैं। जी हाँ, समान काम समान वेतन की मांग को लेकर झज्जर में, बेरी में और बहादुरगढ़ में दोस्तों यहाँ पर नगर पालिका नगर परिषद कर्मचारियों की हड़ताल चली हुई है तीन दिन से। कर्मचारी डिमांड कर रहे हैं कि इनका समान काम समान वेतन के हिसाब से बकाया एरियर दिया जाए और इन्होंने पिछले साल जो ग्यारह दिन की हड़ताल की थी उसकी सैलरी भी इनकी जारी की जाए। कच्चे कर्मचारी को बिना शर्त पक्का किया जाए। तो कर्मचारी चाहते हैं कि समान काम समान वेतन लागू कर दिया जाए। देख लीजिए अगली खबर है सिरसा भास्कर से। आशा वर्करों ने कैंडल मार्च कर जताया है रोष। जी हाँ, आज आशा वर्करों की हड़ताल का लास्ट दिन है। अभी तक जो इन्होंने बढ़ाई गई थी, हालांकि आठ तारीख से इन्होंने शुरू की थी, यानी कि आठ अगस्त से शुरू किया था, तो अब ग्यारह तारीख आज हो गई है, तो अभी तक इनकी हड़ताल जारी है। छब्बीस हज़ार रुपये कम से कम ये वेतन मांग रही हैं। अट्ठाईस अगस्त को इन्होंने पंचकुला में जो प्रदर्शन किया था और पुलिस ने जो दमनकारी नीति अपनाई उसका भी यहाँ पर ये विरोध कर रही हैं। बताया गया अभी तैंतीस दिनों से सिरसा में ये धरना दे रही हैं। लेकिन दोस्तों बता दें ये भी साथ में आप लोगों को कि सिर्फ सिरसा में ही नहीं पूरे हरियाणा में बीस हज़ार आशा वर्कर प्रदर्शन कर रही हैं लगातार अपनी मांगों को लेकर। पक्के कर्मचारी का दर्जा दिए जाने और सैलरी बढ़ाए जाने की मांग ये कर रही हैं। रोहतक भास्कर से देख लेते हैं। विभाग में assistant lineman, clerk, shift attendant का नहीं बढ़ा कोई DC rate. जी हाँ, अनुबंधित विद्युत कर्मचारी यूनियन संघ की बैठक रेस्ट हाउस में हुई है दोस्तों, जिसमें यहाँ पर ये बताया गया है कि भी कर्मचारियों को दस से बीस परसेंट DC rate बढ़ने का यहाँ पर बताया गया है, लेकिन ये सिर्फ जनता को भ्रमित किया जा रहा है। इस तरह की कोई बढ़ोतरी नहीं हुई है। सरकार केवल जनता को बेवकूफ़ बना रही है। डीसी ने जिनका एक्सपीरियंस छः वर्ष से अधिक है इन पोस्टों के रेट निर्धारित किए थे, जो कि असिस्टेंट लाइनमैन के चौबीस हज़ार नौ सौ चालीस, क्लर्क व डाटा एंट्री ऑपरेटर के तेईस हज़ार पाँच सौ साठ तथा शिफ्ट अटेंडेंट के तेईस हज़ार एक सौ अस्सी मिलते हैं। इस साल बहुत सारी सभी चीज़ों के यहाँ पर बताया गया स्कूल की फीस बढ़ गई है, दूध सब्जी के रेट बढ़ गए हैं, लेकिन तीन साल से कोई DC rate नहीं बढ़ा है, जबकि रेगुलर कर्मचारियों की सैलरी है हर छः महीने में बढ़ जाती है। तो कर्मचारी चाहते हैं कि इनका DC rate को भी उचित तरीके से बढ़ाया जाए, जिस तरह से महंगाई बढ़ रही है महंगाई के साथ जोड़कर ही बढ़ाया जाए ताकि इनको भी कुछ राहत मिले। पानीपत से देख लेते हैं अगली खबर। यहाँ पर तीन कच्चे कर्मचारियों की सेवा समाप्त होगी, चार होंगे चार्जशीट, पंद्रह लाख की रिकवरी। जी हाँ, रिकवरी भी कर चुके हैं। क्या था मामला बता देते हैं। रोहतक में दोस्तों ये था, लेकिन ये पानीपत भास्कर से खबर ली है। रोहतक में बिजली बिलों में दो करोड़ का घोटाला किया गया था, तो यहाँ पर तीन कच्चे कर्मचारी इसमें सामने आए हैं बताया जा रहा है, और चार होंगे चार्जशीट, पंद्रह लाख की तो रिकवरी भी कर ली गई है। बता दें आप लोगों को, बिजली बिलों में संशोधन के नाम पर, यानी कि बिजली बिलों को ठीक करवाने के नाम पर है ये कर्मचारियों ने दो करोड़ का घोटाला किया है। ऑडिट के दौरान इसका खुलासा हुआ तो विभाग ने ही कुछ कर्मचारियों के नाम इसमें सामने आए हैं, बताया गया है, जिन्होंने एसडीओ की लॉगिन आईडी चुराकर बेधड़ तरीके से बिलों का खेल किया है। तो इस तरह के काम से थोड़ा सा बचना चाहिए। अब यहाँ पर कच्चे कर्मचारी हैं जो उनके सिर ये ठिकरा फूट गया है, एक तरह से कह सकते हैं भाई इनको अब सेवाएं भी समाप्त हो गई हैं, ऊपर से जो घोटाला हुआ है उसके रुपये भी इनसे चार्ज किए जाएंगे, तो ये बहुत ही गलत इंप्रेशन गया है कच्चे कर्मचारियों के नाम से। आगे देख लेते हैं, यहाँ पर महेंद्रगढ़ भास्कर से खबर है। स्वास्थ्य महानिदेशक से वार्ता में एमपीएचडब्ल्यू की लंबित मांगों पर बनी है सहमति। जी हाँ, बहुउद्देशीय स्वास्थ्य कर्मचारी ने दोस्तों यहाँ पर अधिकारियों से बातचीत की है, जिसमें बताया गया है तेरह को स्वास्थ्य मंत्री के साथ प्रस्तावित बैठक के बाद हो सकती है कुछ अधिसूचना जारी। इसमें जो मुख्य मांग है दोस्तों बता दें आप लोगों को, NHM में कार्यरत सभी एमपीएचडब्ल्यू फीमेल कर्मचारियों को सातवें वेतन मान आयोग की सिफारिश लागू करते हुए ग्रेड पे बयालीस और लेवल छः व वर्दी भत्ता एफटीए और एमसीएच भत्ता तुरंत प्रभाव से लागू किए जाने की यहाँ पर ये मांग कर रहे हैं। तो यहाँ पर एमपीएचडब्ल्यू के तहत लगे जो NHM के तहत दोस्तों जो एमपीएचडब्ल्यू लगे हुए हैं, इनकी यहाँ पर ये मांगे हैं। इन पर काफ़ी सारी सहमति बनते हुए नजर आ रही है। देखते हैं क्या कुछ रहेगा। तेरह तारीख को जो भी मीटिंग होगी उसकी अपडेट आप लोगों तक पहुंचा देंगे। महेंद्रगढ़ भास्कर से ही देख लीजिए, ग्रामीण चौकीदारों की कनीना में बैठक आज। तो आज ब्लॉक कनीना में ग्रामीण चौकीदारों की बैठक हो रही है। दोस्तों बता दें आप लोगों को यहाँ पर इनकी जो सैलरी बढ़ोतरी है उसके नाम पर ये मुख्यमंत्री साहब को धन्यवाद देंगे। अब सात हज़ार से बढ़कर इनकी ग्यारह हज़ार सैलरी हो गई है और अन्य सुविधाएं भी इनको दी जा रही हैं। दूसरी तरफ यहाँ पर बताया गया है कि बैठक में राज्य सलाहकार लालचंद ककराला चौकीदारों को आगे की रूपरेखा तैयार करके आपस में साझा करेंगे, यानी कि आगे की रणनीति भी बनाएंगे। फिलहाल कुछ मांगों पर दोस्तों सरकार ने घोषणा कर दी है, वही इसको लागू कर दिया जाएगा चौकीदारों की सैलरी से संबंधित जो मांग थी। यमुनानगर से देख लीजिए, सरकार के दमनकारी कदमों का विरोध किया जाएगा। जी हाँ, दमनकारी कदमों का विरोध करने के लिए यहाँ पर आठ अक्टूबर को सीएम सिटी करनाल में प्रदर्शन होने जा रहा है राज्य स्तरीय, जिसमें यहाँ पर बताया गया है दोस्तों asha worker भी इसमें भाग लेंगी और साथ में ग्रामीण चौकीदार है, वन विभाग से जुड़े कर्मचारी हैं, मिड डे मील कर्मचारी हैं, साथ में आंगनबाड़ी वर्कर और भवन निर्माण मजदूर भी इस में दोस्तों भाग लेंगे। आठ अक्टूबर को जो प्रदर्शन होने जा रहा है, जो हड़ताल होने जा रही है, राज्य स्तरीय ये हड़ताल रहेगी कर्मचारियों की। तो दोस्तों ये थी सारी की सारी आज की आउटसोर्सिंग कच्चे कर्मचारी जुड़ी खबरें। अगर आप भी चाहते हैं हरियाणा में एजुकेशन से रिलेटेड कच्चे कर्मचारी जुड़ी खबरें समय पर पाना तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों साथ शेयर करें। Thank you very much.